दोस्तों, आज हम आपके लिए भीषण ठंड के प्रकोप की कुछ ऐसी तस्वीरें इस वीडियो के ज़रिए दिखाने जा रहे हैं, जिसे देखकर आप हैरानी में पड़ जाएँगे। आप सोचते होंगे कि ठंड का मौसम काफ़ी सुहावना होता है, पर जो तस्वीरें स्क्रीन पर अभी चल रही है, उन तस्वीरों को देखकर आपका ख्याल ही बदल जाएगा। दोस्तों, भीषण ठंड के बाद देखिए बर्फ़ ने टॉयलेट का क्या हाल कर दिया है। ठंड के मौसम में हर चीज़ जम जाती है, यहाँ तक कि बड़ी बड़ी मशीनें भी। इस मशीन को देखकर लग रहा है कोई सजावट की चीज़ बनाई गई हो। एक दिन में तकरीबन छह फुट तक बर्फ़ जम सकती है। एरोप्लेन में भरा जाने वाले फ्यूल का कुछ ऐसा हाल हो जाता है। बहता हुआ पानी किस तरह से जम गया है, आप देखकर हैरान रह जाएँगे। आप ये सोच भी नहीं सकते कि बहता हुआ पानी इस तरह से कभी जम जाएगा। कारों के ऊपर पड़ी हुई इन बर्फ़ों को देखकर आप चिंता में पड़ गए होंगे। आप सोच रहे होंगे, क्या इतनी ठंड भी पड़ सकती है? ठंड के दिनों में अगर आपके घर में कहीं लीकेज है तो आपके घर का भी कुछ ऐसा ही हाल होने वाला है जो हम आपको इन तस्वीरों के ज़रिए दिखाने जा रहे हैं। दोस्तों, ठंड के दिनों में मछली का क्या हाल होता होगा जो आपको इस स्क्रीन पर चल रही तस्वीर के ज़रिए पता चल ही गया होगा। इतनी भीषण ठंड में यह मछली कैसी डरावने लगने लगी है। ठंड के मौसम में कुछ भी खाना पीना काफ़ी मुश्किल हो गया है। इतनी भीषण ठंड देखकर आप सोच रहे होंगे कि कैसे ये लोग खाते होंगे। इस घर की बालकनी देखिए दोस्तों, इस घर की बालकनी को देखकर ऐसा लग रहा है जैसे बहता हुआ झरना रुक गया हो। टॉयलेट के फ्लश काम करना बंद कर दिए हैं। ऐसा लग रहा है कि जैसे ये टॉयलेट ही खराब हो गया हो। इस कलाकृति को देखिए दोस्तों, इस कलाकृति की क्या हाल हो चुकी है। यह काफ़ी डरावनी लग रही है। एक एलिगेटर जो जमी हुई है, वह बाहर से दिखने में कितनी डरावनी लग रही है। बाहर से देखकर इसे पता ही नहीं चल रहा कि ये एलिगेटर है या फिर कुछ और। बहता हुआ झरना जब जम जाता है तो ऐसा लगता है कि जैसे कोई बर्फ़ की सीली जमी हुई हो। इस तस्वीरों के ज़रिए आप देखकर विश्वास नहीं कर सकते कि बहता हुआ झरना ये जम गया और इस तरह से लग सकता है।